गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पाठ वन भाषा एवं व्याकरण का रिवीजन करेंगे। हम इसके प्रश्नोत्तर को पढ़ेंगे और याद करेंगे। भाषा से आप क्या समझते हैं? प्रश्न नंबर वन, भाषा से आप क्या समझते हैं? यह कितने प्रकार की होती है? तो भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा हम एक दूसरे के मन के भावों और विचारों को बोलकर, लिखकर, पढ़कर, सुनकर समझ लेते हैं। भाषा कितने प्रकार की होती है? तो भाषा दो प्रकार की होती है, लिखित और मौखिक। अब प्रश्न नंबर ख, व्याकरण किसे कहते हैं? संसार की भाषाओं को लिखने, पढ़ने व बोलने बोलने व समझने के लिए कुछ नियम बनाए गए हैं जो उस भाषा को आसान बनाते हैं। इन्हीं नियमों को व्याकरण कहा जाता है। अब प्रश्न नंबर टू, सही कथन के आगे सही का तथा गलत कथन के आगे गलत का निशान लगाइए। का भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम विचारों का आदान प्रदान करते हैं। सही, क्योंकि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने विचारों को आदान प्रदान करते हैं। ख, भाषा के चार रूप होते हैं। गलत, क्योंकि भाषा के अभी हमने पढ़ा भाषा के दो रूप होते हैं। ग, बोलकर विचारों का आदान प्रदान करना लिखित भाषा कहलाती है। गलत, क्योंकि लिखकर विचारों का आदान प्रदान करना लिखित भाषा कहलाती है और बोलकर विचारों का आदान प्रदान करना मौखिक भाषा कहलाती है। घ, भाषा को लिखने की विधि को विधि कह, लिपि कहलाती है। भाषा को लिखने की विधि लिपि कहलाती है। बिल्कुल सही जवाब है। सही। अंग, चार दिसंबर हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। गलत, क्योंकि हिंदी दिवस के रूप में चौदह सितंबर मनाया जाता है। चौदह सितंबर को हम लोग हिंदी दिवस के मनाते हैं। प्रश्न नंबर थ्री, दिए गए प्रदेशों को उनकी भाषा से मिलाइए।
ओडिशा, उड़िया, केरल, मलयालम, पंजाब, पंजाबी, कर्नाटक, कन्नड़, कश्मीर, कश्मीरी। प्रश्न नंबर फोर, निम्नलिखित वाक्यों में से सही शब्द पर सही का चिन्ह लगाइए। क, हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी। ख, संस्कृत भाषा की लिपि गुरु, संस्कृत भाषा की लिपि क्या है? गुरुमुखी नहीं होगा, यहाँ देवनागरी। ग, पंजाबी भाषा की लिपि फारसी नहीं है, यहाँ गुरुमुखी होगा। घ, उर्दू भाषा की लिपि रोमन नहीं है, यहाँ फारसी होगा। अंग, अंग्रेजी भाषा की लिपि फारसी नहीं है, तो यहाँ रोमन पर सही का टिक लगाएंगे, ठीक है। अब प्रश्न नंबर फाइव, संकेतों की मदद से दी गई वर्ग पहेली पूरी कीजिए। आप लोग अपने बुक में देखेंगे वर्ग पहेली को कुछ प्रश्न नंबर फाइव में ऊपर से नीचे। एक, लिखने के चिन्ह, लिखने के चिन्ह क्या है? लिपि। थ्री, भाषा का बोलने वाला रूप मौखिक। फाइव, भाव के आदान प्रदान करने का माध्यम भाषा। अब बाएं से दाएं। टू, अंतर्राष्ट्रीय भाषा अंग्रेजी। फोर, हिंदी की लिपि देवनागरी। सिक्स, केरल की भाषा मलयालम। सेवन, उड़िया बोलने वाला प्रदेश ओडिशा। तो बच्चों, आप सब इसको अपने कॉपी में लिखेंगे और याद करेंगे। घर पर रहें, स्वस्थ रहें, मन लगाकर पढ़ाई करें। आपका दिन शुभ हो। Thank you.